ज्यादा नहीं इमांदारी से 30 से 40 मिनिट अगर रोज पढ़ा है 6 महीने तक रिपीज हो गएरा मतलब रिपीजन हो गएरा किया रिपीट किया है तो पुड़ांग मिल जाता है अराम से आए अब तक LCM HCF हो चुका है न यह हो चुका है सभी को मेरी आवाज आ रही एस बी गेमिंग धीरेस पीटे पीके सनातनी आयांस सोनम अंकीत अफ्रीन मनीशा मोहीत पंकज लोकुस साथियों पहला चेप्टर है जिसमें तीन अंको तंकी संख्याओं का LCM HCF अभाज गुड़नखन एवं भाग विदी से कहा गया था मुझे उमीद है यह कंपलिट हो चुका है है न हो चुका था न कुछ बचा होगा तो बता देना बाद में करवा दूँगा कि दूसरा चेप्टर है बेंजको में परियुक तो जोड़ घटाना गुड़ा भाग के संकेतों तथा कोश्ठा का सरली करण यानि इसमें एक परकार से बोर्ड मास नियम है तो बोर्ड मास नियम आज हम पढ़ेंगे उसके बागी मतलब बागी जो चीजें उनको आगे पीछे करते रहेंगे इसमें चलोड़ झाल झाल बोर्ट मार्स रूल बिल्कुल 0 से पढ़ेंगे B का मतलब होता है ब्रेकट प्यानी कोश्ठक इंदी में कोश्ठक कहते हैं O का मतलब आदर या आफ सब्स्ट्रक्शन गटाना ठीक है ये मतलब समझ गया है आईए बात करते हैं इस्टप बाई इस्टप इनको लिख लिजी पहले स्वएब बातचीत बहुत कर रहे हो लास्ट वार्णिंग भी दे चुका हूँ अब तुम्हें सिर्फ बलाग करना है आगे बढ़े चलो आईए ठीक है कोश्ठक देखिए साथी मेरे ये कई परकार के होते हैं जैसे रेखा कोश्ठक छोटा कोश्ठक मजला कोश्ठक और ये बढ़ा कोश्ठक ठीक है ये चार परकार के कोश्ठक होते हैं कोश्ठक का भी सीरियल से हल करते हैं ठीक है क्या करते हैं इनको सीरियल से हल करते हैं समझना यहाँ पे कैसे स्टार्टिंग से बात करेंगे क्योंकि हम बिल्कुल जीरो से सिखाते हैं बहुत टाइम है अभी एक्जाम होने को अगर आप इमानदारी से पढ़ेंगे तो बहुत समय है चलिए जैसे मैं बहुत पहले छोटा सा सवाल देता हूँ एक दम चोटा सा समझे इसका मान बताइए बहुत चोटा प्रस्ण है न साथियों बोर्ड मास्क का नियम में आप पढ़ चुके हों देखो क्या है इसका मतलब है सबसे पहले ब्रेकट वाला पार्ट हल करते हैं फिर आफ या अधर वाला जो अंडर रूट वगरा होता है वो सब करते हैं फिर डिबीजन मल्टीपल एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन ये सीरियल होता है ठीक है गला मेरा कुछ खराब है बरसाथ का टाइम चल रहे हैं देखो यहां पर मैं अब कमेंट नहीं देखूंगा चलो इसमें ब्रेकट कहीं है नहीं अगर ब्रेकट वाली चीज़ें छोड़ दें तो क्या आता है ब्रेकट वाली चीज़ें झोड़ दें यह चोड़ दें तो the डिजीजन से सुरू होता है तो deleजन सबसे पहले होता है फिर चैनल सबसे पहले होता है फिर मॉल्टीपल होता है इडिशन पिर सभ्सक्शन यह सीरियल है कि कि छलो सबसे पहले भाग करेंगे इतना हल करेंगे 15 सीन को भाग करेंगे साथ ही मेरे 15 आ जाएगा सब को दीख रहाना चाच्छा कितना अंडर राइट है इतना हो गया है एक मिनेट रुकना यार रुकना थोड़ा हाँ जी हाँ चले बहिए देखो कभी कभी कुछ इंपॉर्टेंट होती है बात ही करनी पड़ती है चलो तो यह 15 हो गया अभी इसके बाद जो प्लफ है इनको ऐसे लिख दोगे एक लाइन में आप एक चीज करोगे पहला हो गया बोर्ट मास नियम में पहले भाग हो गया अब डिवीजन होता है न अरे भाग डिवीजन ते कहा होता चाच्चा मल्टीपल होगा न गुड़ा गुड़ा वाला यह यह हल होगा तो पंदरा ऐसे रहेगा प्लस नो सते तिरफट माइनस का तीन यानि हम यह हिस्सा हलकलियत इतना आ गया आप सिर्फ जोड़ना और घटाना है तो पहले जुड़ता है इनको जोड़ दो पांतीन आठ चाह एक साथ माइनस तीन पचछत्तर आएगा लाश्ट में लिख लो अराध न तिवारी जी सिर्फ पढ़ाई बेदान देजिए कापी पेस्ट ना करिए निवेदन निवेदन है सिर्फ पढ़ाई बेदान देजिए कापी पेस्ट ना करिए चलिए हो गया तो ये था बोर्ड मास रूल का बिल्कूल बहुत ही छोटा फा नन्ना सा प्यारा सा क्यूट सा सवाल जिसका आप लोगों ने कर दिया बुरा हाल चलो दूसरा सिकेंड कुश्चन पर आ जाईए उमीद है कि सभी हल कर लेंगे अब इसका मान बताईए क्या आएगा कर लेंगे आए जनाब देखिए बताता हूं बोर्ड मास रूल की अकार्डिंग इसको भी हल करेंगे इसमें भी सनियोग से ब्रेकट नहीं है कहीं तो ब्रेकट नहीं तो कोई रोंक टोक है नहीं सबसे पहले डिवीजन करते हैं देख लो एक बार नहीं तसल लिए तो अगर ब्रेकट नहीं है यानि ये इतना चीज इसमें से गायब है तो भाईया भाग शुरू होगा पहले नंबर पे एक पे भाग है, दूसरर के पे गुड़ा है, तिफर के जोड़ना है, चूठय पे गणाना है, यही चारो ही करना है उसमें बस, इतना में अधिल लगाना है तुमें चलो सबसे पहले भाग करेंगे फिर गुड़ा फिर जोड फिर घटाना क्योंकि उपर वाली चीजें उसमें है नहीं तो पहले भाग वाला करोगे उसके नीचे वहां तक वह ऐसे लिख लेंगे बिना किसी छेड़ चाड़के बिल्कुल तो नाइन प्लस ये फाइफ माइनस सब लिख लो इतना कुछ नहीं छेड़ना बस तीन से भाग करोगे 27 में नौ आएगा न तो इसकी जगा पर पूरे खिन नौ आएगा फिर गुड़ा का चिन बाद में हो 5 भाग हो गया आप क्या करोगे गुड़ा या जोड़ बतावा हो शिरोमनी का अंसर आ गया रुक्सार सोना मुर्तिका धर्मेंद्र दिब्या सबका अंसर आ गया हमाहीं पीछे ही का हो चला फिर हमाहीं दौड़के चली थे चला 9 धन 5 माइनस 9 पचे 45 अगले लाइन में जुड़े भाईया ही हो जाएगा 9 5 14 माइनस 45 देखा बहुत आसान आये का घटाओ अगर 45 से 15 घटाते तो 15 आता कहां दिमाग जाए रहा है खुपड़ी चरह गई है का 45 से 15 घटाते तो 30 आता लेकिन सनियोक से 14 घटारे देख जाता आएगा मतलब 31 आएगा उल्टा घटा है तो माइनस में आएगा इस में किसी की कोई गल्ती नहीं है माइनस से आएगा ठीक है भाईया जिनका माइनस नहीं है उनका गलत है सभाऐ खाय हो भाईया लोग आवा की नाए आवा हो भुझान की नाएउँ को थ्वड़ा बहुत तो बुझातस हैं हो जादा न बुझातस है तो लोग जो देखा थे आक्षरा किसारी और पवन सिंका तब हुआ जाता बुझा था यह थोड़ा बहुत बुझाए चला देखा देरे-देरे बुझाए लागे आवा नहीं है हम परे आग राज उपी वाले हैं अवद से बिलांग करते हैं इस परसली आईए अगला देखिए 47 प्लस 5 इनको हल करिये कितना आएगा बताएए जल्दी करिये कितना आएगा देखिए अभी डियलेट का क्लास सुरू हुआ है तो स्टार्टिंग में हम स्टेप बाई स्टेप चीजें सिखाते हैं डारेक्ट हवा में प्लेन नहीं उड़ाते हैं तो जिनको हवा में उड़ना है वो कहीं और जाएं जिनको रियल में सीख लिखना है शुरू से वह जुड़े हमारे साथ उनको पूडांग मिलेगा मैत में पूडांग मिलेगा चलो आप देखो क्या करना है बहुत मास नियम के अनुसार सबसे पहले ब्रेकट हल करते हैं तो ब्रेकट खोज लो टार्च लेके जहां भी है उसके पहले सब कुछ वह करोगे तो तीन आएगा थीक है कितना आएगा तीन धान ये दस गुड़ा पांच आप क्या करोगे आप गुड़ा करोगे तो 47 धन 5-3 इनका गुड़ा करो 50 आएगा अब अगले दाइन में का करोगे प्लस शिर्फ प्लस प्लस वाला जोड़ लो 47 तीन पचास दुई बावन 52 में 50 जोड़ो एकसो दुई 99 आएका हो किसे का कोई डाउट कोई तकलीफ शिल्फी आपका इंटरनेट नहीं चल रहा है इंटरनेट सही करिए या वीडियो की क्वाल्टी कम कर लीजे चलेगा हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं हमने अपनी पूरी जिंदगी जोग दिया इसकी क्वाल्टी सुधारने में अब इससे ज़्यादा बेतर कुछ नहीं हो सकता है हमारी तरफ से फूल एच्टी में रिकार्ड हो रहा है कोईशन नमबर तीन अधिके बोर्ड मास रूल में आपको चीज़ें बदलेंगी थोड़ा बढ़ेगा इस्टेप अब यह देखिए सारे ब्रेकर से सजा हुआ है बताइए कैसे करेंगे चलिए जबाब दीजिए मनीशा समझ में आ रहा है सोयव बंधना कृष्णा मोहन निवेदन है सभी से सांती बनाए रखें चाय पानी की बैवस्ता की जा रही है मिलेगा सबको रुके रहो हमारे यहां ही पानी खराब हो गया फिल्टर इसलिए जुखाम पकड़ा हुआ है यही तो है ना लत लग जाती है कहते हैं कि वो वक्त गुजारते रहे और हम आधी हो गए देखो कैसे बोर्ड मास रूल में सबसे पहले ब्रेकट हल करते हैं सबसे पहले ब्रेकट करते हैं ब्रेकट में साथ ही अरे यह र प्रकार के होते हैं रहें कोश्था चोटका कोश्था मजलका कोश्था बड़ा कोश्था तो इनको के सीरियल सबसे पहले अगर आप देखो तो रेखा कोश्टक नहीं है गायब है तो बीवाले से सुरू होगा छोटा कोश्टक से चोटा कोश्टक से हल करेंगे देखो समझों आपर साथी मेरे छोटका कोश्टक यह है वहां तक इनको ऐसे लिख लो 19 प्लस यह 5 माइनस वहाँ तक ऐसे लिख लो 17 प्लस अब देखे इस कोश्ठक में 5 माइनस 3 है तो यह 2 हो जाएगा अब बाद में 5 है इंटू तो 5 मैंने पहला step कर दिया जो करना था उसी नियम के अनुसार क्या होगा अब मजला और बढ़का कोश्ठक है तो फिर हम मजला कोश्ठक हल करेंगे अब मजला कोश्ठक में जो जैसे है उनको वैसे सीरियल से करेंगे मजला कोश्ठक हमें खतम कर देना है तो सबसे पहले गुड़ा करेंगे साथी मेरे क्योंकि गुड़ा और जोड़ दोनों है तो यह 10 हो जाएगा इसमें 17 जोड़ोगे तो 17 ता 27 यानि इस कोश्ठक को हम खोलेंगे तो 27 आएगा और बाहर से गुड़ा का चिन लगा है दो लेकिन एक काम करेंगे है इसा लिखना सही है क्या नहीं खाताम तो करना चाहता था बड़ नहीं हो रहा है वो कोश्ठक मैं फिर से लगा रहा हूँ इसकी पहचान के लिए ठीक है 27 दूना 54 होगा यह पहले जुड़ेगा 29 पांच 24 24 माइनस 54 वाई साब घटाल्या हो 30 आएगा माइनस में नुपूर निगम सही है कोई डाउट किसी को सिवं तुम्हें मैं बलाग कर रहा हूँ पर्मानेंट हमेशा के लिए वो रिपलाई तो नहीं दी लेकिन मैंने दे दिया तुम्हें चलो यह पढ़ाई वाली क्लास है यहाँ पर चैटिंग नहीं होती है यह डेटिंग वाला अप नहीं है चलो हो गए आगे बड़े साथियों देखो बोर्ड मास रूल इसमें क्या कुईस्टन और भी परकार क्या आते हैं थोड़ा रुकना बोर्ड मास रूल में बहुत तरह के सवाल आते हैं यार सभी को समझ में आ गया एक बार हाँ बोल दो यास या नो एक बार बोलिए सभी को समझ में आया हाँ या नहीं बताईए आगे बढ़ते हैं जल्दी करिए थोड़ा से रुकना रुकना थोड़ा से माई आया चलिए देखिए आगे अगर अगर सभी को आ रहा है तो बोलो एक बार यास अगर बढ़ियां आए सब इसमें और क्या-क्या बचा है अगा अगर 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 कर दो इसके अलावा हम क्या करने चल रहे हैं पता है आपको रुको बताता हूं अब आजी गुड़न खंड हो गहरा भी है बेंजको में परियुक तो जोड़ घटाना गुड़ा भाग अलजेबरिक एक्स्प्रेशन वाली चीजे जानते हो नहीं आप उनको बता देता हूं पहले ध्यान सुन लो थोड़ा सा जरूरी हैं आगे काम आएंगी यह जानते हो नहीं आप यह है उसमें वेरियबल देखे ए से लेकर के जड तक तक के जितने भी लेटर होते हैं यह सभी वेरियबल कहलाते हैं चर्पत कहलाते हैं ठीक है समझ लीजिए बहुत जरूरी चीजे हैं यह बोड मासरूल एक अलग चैप्टर था उसका जो कंसेप्ट था लगबग चीजे मैं बता दिया हूं उसमें बहुत से प्रक्टिस अनन तक यह कंस्टेंड कहलाते हैं या फिर अचरबद कहलाते हैं इनकी संख्या अनिश्चित होती है ठीक है इनके कोई लिमिट नहीं होती है इनकी लिमिट होती है इनकी संख्या सिर्फ 26 होती है 26 से अधिक नहीं होती है इसके मान निश्चित होते हैं जहां पर दो लिखी दिया तो दो ही रहेगा किसी भी आवस्ता में कभी बदलेगा नहीं इनके मान सिच्वेशन के अनुसार बदल जाते हैं किसी भी अलग अलग समीकरण में अलग अलग मान रखने पर ठीक है? समझ रहा हूँ? इस्क्रिन साड लेए जल्दी चलो अलका समझ में आ रहा है अपरी ननसारी सिल्पी आ रहा है समझ में पंकत सिंग आया समय को चलो अब आओ चलो आगे देखो इस्क्रिन साड ले लिया करिए ठीक है? अब मतलब की बात करते हैं थी मेरे जैसे जोड़ने की अगर बात करें उसके पहले आपको पढ़ना होगा फजातिये पद लाइक टम्स भी जातिये पद या अनलाइक टम्स अनलाइक लाइक टम्स इसमें क्या क्या देखा जाता है पता है नमबर एक चर समान हो गात समान हो चर और गात समान हो ने चाहिए सजातिये पद होता जैसे देखिए पहला जैसे साथ यक्स यह क्या है इसमें चर समान है यक्स है और गात भी वन है नो यक्स इसमें भी देखो चर समान है गात एक है एक चीज और समझना जैसे यहां लिखा 17 वाई ऐसे समझना यहां पर भाई हमरे यह गुडांख है क्या है गुडांख ठीक है इसका गुडांख है यह क्या है यह एक परकार से मुख्य पद है या फिर इसे आधार बोल सकते हो और यह घात है ठीक है समझ रहे हो तो जो गुडांख है साथी मेरे किसी भी नमबर का यह गुडांख कुछ भी हो सकता है इससे सजातिय बजातिय पर कोई फरक भी पड़ता ठीक है में यह चर देखा जाता और यह घात देखी जाती बस जैसे यहाँ पर हो गया अठारा यक्स यह ठीक है यहाँ पर मैंने सिर्फ यक्स लिख दिया यह भी ठीक है यह कभी सभी क्या सजाती बाद है इसमें देख लो तुम भी जातिय में 19 यक्स लिखा फिर 11 वाई लिख दिया फिर 5 यक्स स्कॉायर लिख दिया यह भी जातिय पद हो गया क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पर 4 यक्स है यहाँ पर 4 वाई है यहाँ पर 4 यक्स की घात 2 है यहाँ पर 1 है यहाँ यक्स की घात 3 है मतलब हर जगा ना तो घाते समान है ना चर समान है सबी समझ गए ना यानि चर और घाते दोनों समान होनी चाहिए समझ में आ रहा है फटते लिखो अरादना जी निवेदन है पढ़ाई पिधान दीजिए आपको बहुत बहुत थैंक्यू जो आपने इतना ज़्यादा तारीफ किया और भी चीजें पढ़िया है लेकिन पढ़ाई पिधान दीजिए ज़्यादा बाते करनी है नंबर दिया उन पर फोन करिएगा हमारे एसिस्टेंट साथी लोग आपकी हेल्प करेंगे आगे चले चले देखिए चरपद समान जैसे उननीस एक्स वाई अगर यहाँ स्कॉयर लगा दें एक्स स्कॉयर वाई पांच वाई एक्स स्कॉयर यह चरपद हैं सभी क्यूं सजाती है इन में चर दोनों में देखो यक्स वाई है इसमें भी यक्स वाई है इसमें भी यक्स वाई है या वाई एक्स है आगे पीछे से कोई फरक नहीं पड़ता है जैसे देखो इन में कोई फरक नहीं पड़ता न वैसे इन चर में इधर उधर होने से कोई फरक नहीं यहाँ पर main गात देखनी है इसमें गात दो है इसमें एक है यक्स की गात दो है यक्स की गात दो है वाई की एक है यनि इस पजातिय पन है ठीक है भया system हमारा discharge हो गया थोड़ा मैं charger लगाँगा थोड़ा सबर रखना जो चीजें पढ़ाई जाए उन्हें प्यार से देखिए और नोट करिए अलका सिंग समझ में आ रहा है चलो आए आए आपका ही तो इंतजार था आए जनाब देखिए इनमें अगर हम सेम चीजें लिख दें 19 यक्स वाई यहाँ पर यक्स वाई स्कॉायर और यहाँ पर हम लिख दें यक्स घाद दो वाई घाद दो तो यह बिजातिये पत कैसे हो जाएंगे कोई कारण बताएगा बताओ चर तो सभी यक्स वाई यक्स वाई उसमें भी थे इसमें भी थे इधर यह सजातिये था उधर बिजातिये काहे हो गया बताओ उजल अभी हम आपको याद करने लगेंगे फिर आप भाग जाएंगे इसलिए कभी कभी मुझे भी इंतजार कर लो तुम सब लोगा अपसे में याद करते वे को कभी कोई निक है ताद याद कर रहे थे हमें भी याद कर लिया करो कभी कभी नहीं तो हम याद कर लेंगे तो कमेंट नहीं आए गा इसह नहीं चलता काम देखिये आपने देखा होगा जिन लोगों में आजकल साधी भी बाव होते हैं आजकल सब समाज में पहले तो जाती समान होना चाहिए दूसरी उनकी पावर भी समान होनी चाहिए लगबख काफी केस में समझ रहो अगर एक बहुत ही लो क्वाल्टी का इंसान है बहुत ही गरीब तबके का है बहुत ही हाइफ हाइफ घर में उसका रिलेशन नहीं बन सकता है समझ रहो कोई परधान मंतरी या मुख्य मंतरी का लड़का या लड़की है तो किसी सामान ने सबजी बेचने वाले ठिला लगाने वाले बेखती से उसकी साधी बहुत रेयर केस में कभी impossible मतलब हीसी लगती है ना नहीं होगी पहले तो जाती समान होने चाहिए दूसरा power समान होने चाहिए तो यह साधी वाला example समझे लो तुम ऐसे ही हैं लोग अपने क्या गते हैं बराबर में खोजते हैं रिष्टे नहीं चलते हैं और इंबosition खार ह्थ और हो बस दर्या दिली लोग होते हैं बहुत बड़े बड़े च्पर रिवार च्छोटे बड़ी में जुड़ जाते हैं वह अигрवलग बात पेपर सबका बढ़िया हुआ चलो सभी समझ गए तो चलिए देखिए आब आगे थाड़ वाला देखा भाईया देखा मगर सबही देखा 48X Y और Z Y स्कॉयर ZX X Y स्कॉयर Z देखो यह क्या सजाती है पद है एक बार सब्सक्राइब बोलो फटाफट चलो लिखा भाईया लिखा हो यह सब भी सजाती है पद है उधर वाले भी क्या नई देखे चर तो समान है X Y Z X Y Z सब में है लेकिन पावर गड़बड है मतलब अगर एक ही जाती के मालो दोनों लोग सुकला जी शुकला जी लोग है तो ऐसा नहीं कुनकी साधी होई जाएगी का है एक लोग बहुत ही निम्न क्वालिटी के आते हैं बहुत ही इंकम के मामने में आर्थिक रिष्थिति करबड़ है एक लोग बहुत ही हाई फाई है तो ऐसा possible नहीं यहाशे रिष्थे बहुत कम बनते हैं तो ऐसे क्या जाती तो समान हैn लेकिन कि पावर समान नहीं है ठीक है तेखो घाते समान होनी चाहिए चर यानि वैरियेबल्स अधर दोनों इकवल होने चाहिए तब ही सजाती यह होते है Twee सिरो मनी सर्मा जी आ रहा समझ में सभी को समझ में आ रहा है तो चला फिर सभाई देखा हो यह मैं सभाई सजाती है पर ढूंड के निकाला जोड़ा लगावा इनका अब हम एक सभाई इसमें नंबरिंग कर देंगे रुको दिखाता है अगर इनकी हम नंबरिंग करें अगर सजाती है तो आप ऐसे लिख दो अगर सजाती है पद C और E है तो आप लिख दो C E कौन कौन है देख मगर सभी देख सर आप मतलब में समझा नहीं देखा मगर सभी देखा ऐसा बोला होगा सायद उजल सिंक की साधी हम सेट कर रहे हैं बस इनको थोड़ा देर के लिए बलाग कर रहे हैं चलो कोई बताया अंजनी का आंसर आया A और D अच्छा और कोई जोड़ा बना पाएगा किसी का तुम लोग कर नहीं बन रहा है तो कम से कम इसीं बना दो A B C E देखो ठीक है देखो X Y घाद दूई और X Z पहला नमबस इन दूइनों क बनता है Y घाद दूई है X और Z ठीक है X की दो है Y Z ठीक है A B और D A B और D है और A एक ठीक है C और E ये फजाति ये बत है न एबी सी डी सी ये का है भाईया A B C डी सी नहीं ये गलत है देखिया इसमें दो बन रहा है ठीक है दो जोड़े बन रहे हैं एक A B और D है हाँ और एक है ये C और E सजाति ये बत आगला चलो और आगे आगे चलो X Y Z X स्कॉाइर Y Z 9 Y स्कॉाइर Z X 8 X स्कॉाइर Z Y X Z Y स्कॉाइर इसमें दिमाग लगेगा खोपड़ी ना नीचे से उपर तक भीज जाएगी अगर लगाओगे तो नहीं तो नहीं आने वाला ये मजे मजे वाला नहीं आने वाला है बंदना इंटरनेट की क्वाल्टी बहुत अच्छी होगी तो चलेगी क्योंकि कलाफ एजडी में है और आप थोड़ा सा अपनी क्वाल्टी वीडियो कम कर लिजिए बतावा हो गटाई उटाई जाम होती है आजमाई देखिए यक्स वाई और जड़ है यक्स की घाद दूई है ए में वाई की घाद दूई है तो कहूं और वाई घाद दूई है आँ है एक ठीप वाला लई ला वाई गाद दूई एक्स जड़ यह इसमें भी है ए में भी है सी में भी है कुल पाँचे ठीपाद है यहां है ठीक है पी एस सी कौन पी एस सी गाद समान है भाईया देखो यहां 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 य अफरीन समझ में आ रहा है मोहिनी रागिनी मिस्रा टाइम लगता है रिप्लाई करने में वाटसाप का इंतजार करिए कोई परस्नल चैटिंग तो होती नहीं फटा-फट कर दें हजारों मैं सजाते हैं बेट करिए सजातीय पत अगर आज आप सीख गए ना तो बहुत बड़ा चीज सीख गए चलो अगला देखो इन में सजातीय पत बताना कर देखरा है चलो इनकी नंबर ही करो इन में जोड़ा बनाओ फटा-फट चलो बताओ कौन-कौन सजातीय पत है जल्दी करिए फटा-फट चलो रेड़ी शिरो मनी हाँ बताइए अंजनी अदो आयांस SB गेमिंग वर्थिका सिंग बताइए चलो बहा आओ देखो A, X, and Y अगर आप ध्यान दो तो A, X, Y सब में है लेकिन बात पावर की है पावर का खेला है तो पहला तो हमें E लिख लेंगे उसके बाद A का घात दो X, Y किसमें है? C में भी है A का घात दो इसमें A वाले में भी है ठीक है A, C, E D वाले में यक्स की घात दो है अब B वाले में भी है तो बस होई का भाईया A, C, E, और B, D इनको तुम ऐसे भी लिख सकते हो कोई बुराई नहीं है इनको आगे पीछे कैसे भी लिख दो इनसे कोई मतलब नहीं है ऐसे भी लिख सकते हो सभी को सजाती है पत समझ में आया देखे तवियत बहुत अच्छी नहीं है तो क्लास बहुत बड़ी नहीं चलेगी फिलाहल के लिए क्योंकि ठंडा काफी अच्छा लगता आज कल और फिर आज की क्लास यहीं पर बंद होती है अगली क्लास कल चलेगी जो भी साथी डेली फ्री क्लास पढ़ना चाहते हैं वो हमें टेली गराम पर जरूर जोइन कर लेंगे इमानदारी के साथ जिससे आपको सारी क्लास की नोटिफिकेशन पीडिया फाइल और भी अन्य सूचना अपडेट मिलती रहे इसके अलामा पीडिया अप गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसमें आपको धंग से अच्छे से कलास मिल जाएगी अगर आप चाहें तो जाके सब्सक्रेब्शन ले सकते हैं अपलिकेशन में जो अभी कलास होती है उनके कोर्सर में पूरे 60% तक की छूट चल रही है 15 जुलाई तक अगर आप इंडॉल करते हैं तो आपको पूरे 60% तक कर डिस्काउट मिल जाएगा ठीक है तो भीया एक बार पीवियार स्टेडी अप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें अगर आप ये अप्लिकेशन वाली कलाफ लेते हैं सब्सक्रेब्सन वाली तो आपको अलग से स्पेसलिस स्टेडी में हल्प किया जाता है पूरा कंप्लीर कोर्स करा जाते हैं और धंक से पढ़ा जाता है इसमें डाउट वगरा के लिए अलग से भी सेशन होते हैं आप पूछ सकते हैं और भी जो भी चीजें हैं उन्हें आप क्लियर कर सकते हैं ठीक है? कुछ भी कनफ्यूजन है चले हो गया तो ठीक है फिर आज का क्लास यहीं पर खतम होता है बहुत बहुत धन्नेवाद आप सभी को किसी को कुछ कहना है तो बता दे न ठीक है भी या बाइ